नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel R B S C with H S M में। इस वीडियो के माध्यम से हम राजस्थान university of health sciences के द्वारा medical officer direct recruitment examination 2019 के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे तथा इस वीडियो के माध्यम से हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि विभिन्न आवेदनकर्ताओं के लिए क्या-क्या योग्यताएं निर्धारित की गई हैं तथा आवेदन पत्र भरने संबंधी क्या-क्या सावधानियां हमें बरतनी होगी तथा आवेदनकर्ता को क्या-क्या योग्यताएं रखनी होगी। तो प्रारंभ करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे इम्पोर्टेंट डेट्स की। Start date for filling of online application form at R U H S website 26 November 2019 after 5 P M. Last date of depo-, depositing fees through e Mitra C S C या नेटवर्क के माध्यम से 24 दिसंबर 2019। Last date for submitting the online application form at R U H S website 24 December 2019। Date of printing of admit card for date keep visit R U H S website. Online examination computer based at Jaipur 19 जनवरी 2020। तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो दिनांक है वो 26 नवंबर से लेकर 24 दिसंबर तक है और एग्ज़ाम जो होगा ऑनलाइन सीबीटी बेस्ड होगा, कंप्यूटर बेस्ड पर, और ये होगा 19 जनवरी 2020। अब बात करते हैं हम एप्लीकेशन फीस की। तो all candidates have to pay non refundable application fees of R S पाँच हज़ार। S T S C category of राजस्थान state के लिए पच्चीस सौ रुपये और एप्लीकेबल ई मित्र चार्जेस हैं और इसके साथ में जो भी ई मित्र और C S C kiosk centre authorised by government of Rajasthan और ई मित्र के द्वारा जो भी चार्जेबल हैं वो इसमें जुड़ जाएंगे। The application fees is neither refundable, non transferable and non adjustable for any other recruitments. Any plea in this matter shall not be entertained. तो इस एग्ज़ाम की जो फीस है जो निर्धारित की गई है और जो नॉन रिफंडेबल है वो पाँच हज़ार रुपये निर्धारित की गई है, जबकि एसटी और एससी जो राजस्थान स्टेट से संबंध रखते हैं उनके लिए पच्चीस सौ रुपये निर्धारित की गई है। अब बात करते हैं हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन है पोस्ट मेडिकल ऑफिसर के लिए M B B S as per order number F zero three seven D O P A eleven nine seven dated सत्रह नौ दो उन्नीस सौ निन्यानवे। यानी मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है रिक्वायरमेंट वो क्या है, एम बी बी एस होना चाहिए। और साथ में R M C registration is mandatory for before filling on the application form. तो आर एम सी में जो रजिस्ट्रेशन है वो भी होना चाहिए, अनिवार्य है। एज की अगर बात करें तो रिक्वायरमेंट मिनिमम 22 ईयर्स एंड मैक्सिमम सैंतालीस ईयर्स। डेट ऑफ एग्जामिनेशन 19 जनवरी 2020। यानी मिनिमम जो एज है वो 22 साल है और जो मैक्सिमम एज है वो सैंतालीस साल है। और ये कब तक मांगी गई है? 19 जनवरी 2020 तक। इसी के साथ में ही जो एस टी, एस सी और O B C ex service में जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी छूट का प्रावधान किया गया है। तो कार्मिक विभाग की अधिसूचना के अनुसरण में राजस्थान के अज्जा जज्जा, अनुसूचित जाति जनजाति, अन्य पिछड़ी जाति, विशेष पिछड़ी जाति के पुरुष वर्ग को अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष एवं महिला वर्ग को दस वर्ष की छूट दे होगी। सामान्य प्रवर्ग की महिलाओं को पाँच वर्ष की छूट दे होगी। एक्स सर्विसमैन अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु पचास वर्ष निर्धारित की गई है। विधवा एवं परित्यक्ता महिलाओं के लिए अधिकतम आयु सीमा नहीं है। कार्मिक विभाग की अधिसूचना दिनांक बाईस नौ दो हज़ार के अनुसरण में सामान्य वर्ग के निःशक्त जन के लिए अधिकतम आयु सीमा दस वर्ष, पिछड़े वर्ग के लिए निःशक्त जन के लिए अधिकतम आयु सीमा तेरह वर्ष एवं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति निःशक्त जन के लिए अधिकतम आयु सीमा में पंद्रह वर्ष की छूट दे होगी। कार्मिक विभाग की अधिसूचना दिनांक तेईस नौ दो हज़ार आठ के अनुसरण में विभाग द्वारा पूर्व में वर्ष 2014 को आर यू एच एस द्वारा विज्ञप्ति जारी नहीं की गई थी, इसलिए अधिसूचना तेईस नौ दो हज़ार आठ के अनुसार आयु सीमा में छूट दे नहीं होगी। तो इस प्रकार विभिन्न कैटेगरी के लिए अलग-अलग आयु निर्धारित की गई है। Detail of post. For the detail of post of medical officer category wise refer order number राजपत्रित eighty P four two thousand nineteen six hundred five eight six hundred fifty eight dated तीन दस दो हज़ार उन्नीस of directed directorate of medical health and F W government of Rajasthan available at website. जो डिटेल्स ऑफ जो पोस्ट हैं वो वेबसाइट पर अवेलेबल हैं और हम इस वीडियो के लास्ट में भी विभिन्न वर्ग के लिए कौन-कौन सी पोस्ट कितने नंबर की निर्धारित की गई है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। पे स्केल निर्धारित की गई है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनचालीस उनचालीस हज़ार एक सौ पे लेवल है फोर्टीन चौदह में एक वर्ष तक का परीक्षा काल में वर्तमान में दे रुपये उनचालीस हज़ार तीन सौ और प्रति माह में चिकित्सा परिचर्या भत्ते के रूप में सत्रह हज़ार चार सौ प्रति माह जोड़कर कितने रुपए दे होंगे? प्रति माह छप्पन हज़ार सात सौ रुपये दे होंगे। परिवीक्षा प्रशिक्षण अवधि में अन्य सुविधाएं एवं अवकाश आदि राजस्थान सेवा नियमों आदि में संशोधित संशोधित प्रावधानों के अनुसार दे होंगे। परिवीक्षा प्रशिक्षण अवधि के संतोषजनक पूर्ण होने के उपरांत ही पद की वेतन श्रृंखला का न्यूनतम एवं अन्य भत्ते नियमानुसार दे होंगे। Reservation, the reservation of the posts will be made subject to statutory provisions enacted by the state of Rajasthan. Candidate seeking benefit of reservation must submit attested copy of the caste certificate, EWS, SC, ST, non-creamy OBC and non-creamy MBC or other additional category certificate if applicable issue by competent authority. तो भी जो नियोजित जो संस्थाएं हैं उनके द्वारा एस सी, एस टी और नॉन क्रिमिनल ओबीसी और नॉन क्रिमिनल एमबीएससी के जो विद्यार्थी हैं उन्हें कास्ट सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना होगा। मैरिज, मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कार्मिक के दो विभाग द्वारा परिपत्र दिनांक तीस छः दो हज़ार एक छः के अनुसार आवेदक के विवाहित होने की स्थिति में आवेदक से विवाह पंजीयन की सूचना लिया जाना अनिवार्य है। कार्मिक विभाग की अधिसूचना संख्या F seven first D O P E eleven उन्नीस सौ पचानवे जीरो तीन दिनांक आठ चार जीरो तीन अनुसार ऐसा कोई भी अभ्यर्थी जिसके दिनांक एक छः दो हज़ार को दो हज़ार दो को या उसके पश्चात दो से अधिक बच्चे हों, सेवा में नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। इस बाबत एक शपथ पत्र चयनित अभ्यर्थियों को कार्यभार संभालने से पूर्व प्रस्तुत करना होगा। तो यहाँ डेट दे रखी है एक छः दो हज़ार दो के दो को या उसके पश्चात दो से अधिक बच्चे नहीं होने चाहिए। Examination, the syllabus of the paper will include all subjects and topics covered in MBBS curriculum as per Medical Council of India. तो जो एम सी आर है, मेडिकल एम सी आई है, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा जो एम बी बी एस के लिए जो सिलेबस निर्धारित किया गया है, सब्जेक्ट एंड टॉपिक, उन्हीं को पेपर कवर करेगा। The online computer based examination of 100 twenty minute यानी 120 मिनट का होगा। Duration shall be held on 19 January 2020, यानी 19 जनवरी 2020 को जो पेपर है वो संपन्न होगा। And 100 multiple choice question, 100 question होंगे और बहुविकल्प विकल्पी प्रश्न होंगे और 1 मार्क, और प्रत्येक जो प्रश्न होगा उसका 1 मार्क होगा। And there shall be no negative marking, और यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई ऋणात्मक अंकन नहीं किया जाएगा। The online computer based examination shall be held in English language. तो खास बात है, जो पेपर होगा वो कौन सी भाषा में लिया जाएगा? इंग्लिश भाषा में लिया जाएगा। The examination shall be held at Jaipur, और जो एग्जामिनेशन सेंटर आएगा वो कहाँ आएगा? जयपुर में। However, the RUHS reserves the right to create cities centers for examination and also to call the candidates for the examination at any city center. तो ये ख-, विशेष तौर पर तो जयपुर में होगा। इसके अलावा अगर कहीं अदर सिटी या सेंटर जो होंगे उसके लिए जो आर यू एच एस है वो आपको कॉल करेगा और जो एडमिट कार्ड है उस पर सेंटर अवेलेबल करा देगा। तो इस तरह से इस वीडियो में हमने जो एग्ज़ाम से संबंधित जो सूचनाएँ हैं वो भी प्राप्त की। राजस्थान चिकित्सा सेवा नियम उन्नीस सौ तिरसठ समय समय पर संशोधित के अंतर्गत चिकित्सा स्वास्थ्य एवं कार्मिक विभाग राजस्थान जयपुर के अधीन चिकित्सा संस्थानों में सात सौ सैंतीस कितने पद हैं? सात सौ सैंतीस रिक्त पदों को चिकित्सा अधिकारियों से स्थायी रूप से भरने हेतु अंशदायी पेंशन योजना के अंतर्गत दो वर्ष के प्रोबेशन काल एक वर्ष की इंटर्नशिप होगी को परिवीक्षा अवधि का हिस्सा माना जाएगा। पर उप-, उपर्युक्त अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। भरे जाने वाले पदों का श्रेणीवार विवरण निम्न प्रकार है। तो यहाँ पर जो सात सौ सैंतीस जो पद है, जो रिक्तियाँ हैं, उनको हमने किस प्रकार बांटा है वो इस प्रकार है। अनारक्षित जो वर्ग है उनमें पदों की संख्या टोटल जो पद हैं दो सौ उनहत्तर और सामान्य वर्ग के एक सौ अट्ठासी, जिनमें महिला वर्ग हैं जिनमें सामान्य है चौवन पद, विधवा के लिए बाईस पद और तलाक और अथवा परित्यक्ता के लिए पाँच पद निर्धारित हैं। आर्थिक कमजोर वर्ग के कुल पद तिहत्तर हैं, जिनमें सामान्य के इक्यावन पद हैं और जो महिला सामान्य उनके पंद्रह, विधवा के छः और तलाक अथवा परित्यक्ता का एक पद निर्धारित किया गया है। पिछड़ा वर्ग के कुल पद एक सौ चौवन हैं, जिनमें सामान्य के एक सौ आठ हैं और जो महिला है, महिलाओं में जो सामान्य है उनके इकतीस, महिला जो विधवा है उनमें बारह हैं और जो तलाक या परित्यक्ता उनके तीन पद निर्धारित किए गए हैं। अनुसूचित जाति के लिए एक सौ सत्रह पद निर्धारित किए गए कुल, जिनमें सामान्य के बयासी और जो महिला में सामान्य है उनमें चौबीस, विधवा के नौ और तलाक अथवा परित्यक्ता के दो पद निर्धारित किए गए हैं। अनुसूचित जनजाति के अट्ठासी पद निर्धारित किए गए हैं, जिनमें सामान्य के 62, महिला सामान्य के 17, महिला विधवा के सात और महिला तलाक अथवा परित्यक्ता के दो पद निर्धारित किए गए हैं। एमबीसी श्रेणी के कुल 36 पद निर्धारित किए गए हैं, जिनमें सामान्य के 25 पद हैं और सामान्य जो महिला है उसमें सात पद, सामान्य विधवा के लिए, महिला विधवा के लिए तीन पद और तलाक अथवा परित्यक्ता महिला के लिए एक पद निर्धारित किया गया है। और विशेष योग्य जन है उनके लिए कुल पद तीस निर्धारित किए गए हैं। तो इस प्रकार टोटल जो पद वो कितने होते हैं, सात सौ सैंतीस पद निर्धारित किए गए हैं। कार्मिक के विभाग के परिपत्र दिनांक उनतीस तीन दो हज़ार उन्नीस के अनुसार महिला विशेष योग्य जन को आरक्षण दे होगा। नियुक्ति प्राधिकारी द्वारा आवश्यक होने पर उपरोक्त रिक्तियों की संख्या घटाई या बढ़ाई जा सकती है। विशेष नोट, कार्मिक विभाग राजस्थान सरकार की अधिसूचना क्रमांक F zero three seven D O P oblique A eleven oblique ninety seven दिनांक सात नौ उन्नीस सौ निन्यानवे के प्रावधान के अनुसार प्रत्येक अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने से पूर्व राजस्थान मेडिकल काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है तथा पीजी अध्ययनरत चिकित्सक नियुक्ति की दिनांक तक पीजी पूर्ण होने पर ही नियुक्ति के पात्र होंगे। तो जो विद्यार्थी हैं उन्हें ऑनलाइन आवेदन भरने से पूर्व इस बात का खास ध्यान रखना है कि उन्हें राजस्थान मेडिकल काउंसिलिंग का रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। और जो पीजी में अध्ययनरत विद्यार्थी चिकित्सक हैं उन्हें नियुक्ति की दिनांक तक पीजी पूर्ण होने पर ही नियुक्ति के पात्र समझा जाएगा। अनिवार्य योग्यता एमबीबीएस जो कार्मिक विभाग के अकॉर्डिंग है। और दूसरी जो चीज़ है नोट में, एक तो रजिस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं, एक पीजी कंप्लीशन की और दूसरा प्रोबेशन पूर्ण होने तक पीजी है वो अप्लाई नहीं कर सकेंगे इसके अंदर। और जो योग्यता है, अनुभव है, देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी का व्यवहारिक ज्ञान और राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना चाहिए। और पद जो वेतनमान है वो जो परिवीक्षा जो अवधि है प्रति माह जो देय होगा वो छप्पन हज़ार सात सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं। और अधिकतम आयु सीमा, न्यूनतम आयु सीमा बाईस वर्ष है, जबकि अधिकतम आयु सीमा सैंतालीस वर्ष और विशेष जो वर्ग है उनको आयु सीमा में छूट दी गई है। तो इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से हमने आर यू एच एस के द्वारा विभिन्न पद, चिकित्सा पदों के, चिकित्सा अधिकारी के विभिन्न पदों हेतु जो भर्ती हेतु जो विज्ञापन जारी किया गया है उसके बारे में विस्तार पूर्वक अवलोकन किया। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध हुआ होगा।
फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ, तब तक बने रहे R B C with H S M के साथ। जय हिंद, जय भारत।